नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से। दोस्तों, आज हम बात करेंगे आज के कन्या राशि के दैनिक राशिफल की, लेकिन उससे पहले बात कर लेते हैं आज के पंचांग के बारे में। 22 नवंबर 2022 मंगलवार के दिन है और अगहन मास के कृष्ण पक्ष आज त्रयोदशी और चतुर्दशी तिथि दोनों तिथि आज के दिन रहेगी। आज का नक्षत्र रहेगा स्वाति। अभिजीत मुहूर्त आज दोपहर ग्यारह बज के सैंतीस मिनट से लेकर दोपहर बारह बज के अड़तीस मिनट तक रहेगा। सूर्य उदय होगा सुबह छः बजकर आज पच्चीस मिनट पे और चंद्रमा की स्थिति रहेगी आज के दिन तुला राशि पे, यानी आपके दूसरे भाव धन भाव पे चंद्रमा गोचर कर रहे हैं। आज का जो अशुभ समय होगा तकरीबन होगा सुबह सात बजकर बारह मिनट से लेकर सुबह आठ बजकर पच्चीस मिनट तक रहेगा। इस अशुभ समय में कोई भी शुभ और नए कार्य की शुरुआत ना करें तो विघ्न बाधाएं आ सकती है। अब बात करते हैं आज के कन्या राशि के दैनिक राशिफल की और यह प्रेडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। कन्या राशि के जातकों आज होगा बड़ा उलटफेर, क्योंकि आज कई बड़े परिवर्तन के योग बन रहे हैं। आज आपके नौकरी में भी बड़े परिवर्तन होंगे। प्रमोशन के योग तो बनेंगे, साथ ही ट्रांसफ़र के योग बनेंगे, इसलिए थोड़ा सा सावधानी भी बरतनी होगी। उच्च अधिकारियों से आपके जो संबंध होंगे उन्हें बेहतर और मधुरता बनाए रखने की कोशिश करनी होगी। किसी से भी आज नाराज़गी नहीं झेलनी पड़ेगी, वरना नुकसान भी हो सकता है। इसलिए कन्या राशि को ज़्यादा से ज़्यादा आपको अपने करियर पर ध्यान देना होगा, ज़्यादा से ज़्यादा अपने काम पर फोकस बनाए रखने की ज़रूरत होगी। कामकाज के मामले में भी आज आपको सतर्क रहने की ज़रूरत है। आज जहां पर जॉब करते हैं स्थिर जॉब करने का मौका मिलेगा। नई कंपनी से ऑफर आ सकते हैं। सरकारी क्षेत्रों से भी आज आपको लाभ हो सकता है। आज आपको अपने नज़दीकी यानी व्यापार, जो आप खुद का व्यापार करते हैं, अकेले करते हैं, उसमें भी बड़ा परिवर्तन आएगा। बदलाव की स्थिति दिख सकती है, इसलिए थोड़ा सा ध्यान देकर चलना होगा। कार्यक्षेत्र में आपको अधिक से अधिक फोकस करना होगा। बेवजह किसी से उलझने से भी बचना होगा। आज के दिन आज आपको लड़ाई झगड़े से दूरी बनाए रखना होगा। कामकाज के मामले में आज आपको सतर्क रहने की ज़रूरत होगी। पूरी फोकस आपको अपने कार्य क्षेत्र में रखना होगा। बेवजह घूमने फिरने से बचें तो ज़्यादा बेहतर होगा और किसी काम को नज़रअंदाज न करें, ज़्यादा से ज़्यादा बेहतर करने की कोशिश करें। लाभ की योग बनाए रखें ताकि बेहतर से बेहतर आपको परिणाम मिले और धन की स्थिति को मजबूत बनाए रखें। धन की स्थिति आज अच्छी रहेगी। आज आपका रुका हुआ फंसा हुआ धन भी प्राप्त होगा। कोई महत्वपूर्ण डील के रूप में बड़ा उलटफेर होगा, क्योंकि इस डील के फाइनल होने से, इस डील के सफलता मिलने से कन्या राशि को आज आपको लाभ मिलेगा। आज चूँकि मंगलवार का दिन है, इसलिए कन्या राशि को आज हनुमान जी बजरंग बली की पूजा आराधना करके दिन की शुरुआत करें। अगर आप ऋण कर्जों से परेशान हैं या फिर शत्रुओं से परेशान हैं तो आज बजरंग बली को एक मीठा पान का बीरा और लाल सिंदूर चढ़ाएं। इससे आपकी मनोकामना पूरी होगी, कर्ज से मुक्ति भी मिलेगी और शत्रुओं से पीछा भी मिलेगा। इसलिए हनुमान जी की पूजा आराधना जरूर करें।
आज आपको कन्या राशि को कई अच्छे अवसर मिलेंगे, बेहतरीन अवसर और बेहतरीन परिणाम देखने को मिलेंगे जो आपके लिए काफ़ी विशेष रहेगा। धन संपत्ति का लाभ होगा, अनेक जगहों से आपको लाभ होगा। जो कार्य अधूरे पड़े थे, पेंडिंग थे, उन्हें पूरा कर सकते हैं। लगातार आमदनी बढ़ने से मन काफ़ी प्रसन्न रहेगा। कुछ महत्वपूर्ण कार्य होने से जो आपके कार्य अधूरे थे, पेंडिंग थे, उन्हें पूरा कर सकते हैं। लगातार आमदनी के स्रोत बढ़ेंगे, कुछ अधूरे कार्य आसानी से पूरे होंगे। धन संपत्ति का लाभ होगा, अनेक कार्य जगहों से आज आपको लाभ भी मिलेगा। कार्य क्षेत्र में आपको सफलता मिलेगी। पेंडिंग काम अधूरे पड़े थे जो उन्हें पूरा करने का विशेष मौका मिलेगा। आज आपके दैनिक दिनचर्या में परिवर्तन आएगा। जो अविवाहित जातक है उनके लिए भी बड़ा उलटफेर होगा। अविवाहित जातक जिनके रिश्ते तय नहीं हो पा रहे थे या फिर रिश्ते तय होकर टूट जाते थे, उनके लिए नए रिश्ते आएंगे, नए रिश्तों की चर्चाएं होंगी। पति पत्नी के बीच भी संबंध काफ़ी मधुर रहेंगे, बने रहेंगे। एक दूसरे के बीच संबंध संवाद बनेगा। घरेलू जीवन में व्यस्त रहेंगे। माता पिता का सहयोग प्राप्त होगा। पिताजी के सहयोग से धन लाभ की प्राप्ति होगी। आज आपको माता के स्वास्थ्य में थोड़ी सी दिक्कतें आने देखने को मिल सकती है। थोड़ा सा आपको ध्यान देना होगा। माता के स्वास्थ्य का थोड़ा सा आपको विचार करना होगा। आज आपको बेहतर बनाए रखने के लिए और अच्छा बनाए रखने के लिए कोशिश भी करनी होगी। जो कार्य अधूरे थे, पेंडिंग थे, उन्हें पूरा करने का प्रयास करना पड़ेगा। यानी अधूरे कार्य आसानी से पूरे होंगे। महत्वपूर्ण सफलता मिलने से भी मन काफ़ी प्रसन्न रहेगा, लेकिन कार्यशैली में बदलाव आएगा। मेहनत करेंगे, परिश्रम करेंगे तो कामयाबी दस्तक देगी। अनेक जगहों से आज आपको लाभ होगा। जो कार्य यानी अभी तक नहीं बन पा रहे थे उन्हें पूरा करने का मौका मिलेगा। कार्य क्षेत्र में आपको अधिक से अधिक धन लाभ होगा और अधूरे कार्य आसानी से पूरे होंगे। मनचाही सफलताएं मिलने से भी मन काफ़ी प्रसन्न रहेगा। कार्य क्षेत्र में आपको लाभ होगा और कुछ धन संपत्ति में लाभ होगा। बेहतरीन अवसर प्राप्त होंगे। आज कन्या राशि को आज भागदौड़ भी बनी रहेगी। पति पत्नी के बीच संबंध काफ़ी मधुर रहेंगे। संतान की तरफ से कोई उपहार स्वरूप गिफ्ट वगैरह मिल सकता है। संतान की तरक्की से भी आपका मन काफ़ी प्रसन्न हो सकता है। संतान की तरक्की से आपका मन बेहद अच्छा रहेगा। कुछ अच्छे विचार विमर्श हो सकते हैं। कुछ गिफ्ट वगैरह उपहार स्वरूप मिल सकता है। बर्थडे पार्टी में शामिल हो सकते हैं। घूमने फिरने के शौकीन हो सकते हैं आज के दिन। आज कोई गलत निर्णय डिसीजन न ले जो आपके लिए नुकसानदायक हो। आज प्रेम जीवन में भी आज आपको मिला जुला असर देखने को मिलेगा। आज शिक्षा के क्षेत्र में आपको बेहतर प्रदर्शन करने की ज़रूरत होगी। शिक्षा में जितना ज़्यादा आप बेहतर प्रदर्शन करेंगे उतना ही आपके लिए अच्छा रहेगा, फ़ायदेमंद रहेगा। इसलिए थोड़ा फोकस करना होगा शिक्षा में, कोई भी ढिलवाई नहीं करनी होगी। कार्य क्षेत्र में जितना ज़्यादा ज़्यादा हो सके आपको ध्यान देना होगा और लिखाई पढ़ाई के मामले में भी आज आपको फोकस बनाए रखने की ज़रूरत होगी। बेवजह उलझने से बचना होगा और आज कुछ महत्वपूर्ण निर्णय डिसीजन ले सकते हैं। साथ ही स्वास्थ्य का विशेष रूप से ध्यान रखें। कन्या राशि का तो स्वास्थ्य जितना बेहतर होगा उतना आपके लिए लाभदायक रहेगा। स्वास्थ्य में कोई भी लापरवाही ना करें। स्वास्थ्य को लेकर कोई भी समस्या यानी बिल्कुल भी दिक्कतें ना करें और आज विशेष रूप से ध्यान दें।
आज आपके दैनिक दिनचर्या में परिवर्तन भी आएगा। कुछ अच्छे लाभ के योग बने रहेंगे, लगातार आमदनी बढ़ेगी। कुछ ऐसे कार्य पूरे होंगे जो काफ़ी समय से अधूरे पड़े थे, पेंडिंग थे, उन्हें पूरा कर सकते हैं। धन संपत्ति का लाभ मिलेगा। कार्यों में चली आ रही परेशानियां दूर होगी। अच्छे लाभ के योग बनेंगे। कुछ महत्वपूर्ण अवसर प्राप्त होंगे। दिक्कतें आ सकती है। धन लाभ के योग बन सकते हैं। लगातार आमदनी के स्रोत भी बढ़ सकते हैं। कार्य क्षेत्र में आपको अधिक से अधिक मुनाफा देखने को मिलेगा। विशेष तौर पर कहा जाए तो आज के दिन काफ़ी अच्छा रहने वाला है। हर महत्वपूर्ण क्षेत्रों से आज आपको लाभ मिलेगा और जो कुछ भी परेशानियां थी, दिक्कतें थी, वो दूर होंगी। आज नज़दीकी रिश्तेदार से मुलाकात करने का मौका मिलेगा। लगातार पेंडिंग काम आसानी से पूरे होंगे। धन संपत्ति का लाभ मिलेगा। कार्य क्षेत्र में आपको अधिक से अधिक मुनाफा प्राप्त होगा और बदलाव भी देखने को मिलेंगे। कुछ ऐसे कार्य पूरे होंगे जो काफ़ी समय से अधूरे पड़े थे, पेंडिंग थे, उन्हें पूरा कर सकते हैं। धन संपत्ति के मामले में भी आज आप लकी रहेंगे। व्यापार में वृद्धि होगी। कई महत्वपूर्ण क्षेत्रों से लाभ होगा। अधूरे कार्य आसानी से पूरे होंगे। महत्वपूर्ण सफलता मिलने से मन काफ़ी प्रसन्न रहेगा और समस्याएं थी, जो कुछ भी परेशानियां थी, आज के दिन दूर होंगी। धन की स्थिति मजबूत रहेगी, लेकिन व्यापार में बड़ा उलटफेर होगा। कई क्षेत्रों में बड़ा उलटफेर होगा। आज आपका शुभ रंग रहेगा यहाँ पर मैरून कलर और भाग साथ निभा रहा आपका तकरीबन यानी कि 85%। तो दोस्तों वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। जय शनिदेव।